दोस्तों, रोहतक के सेक्टर एक में पौने तीन करोड़ की लूट को दस दिन का समय हुआ है और हरियाणा से एक और बड़ी एक करोड़ रुपए की लूट की वारदात सामने आई है। और ये वारदात हुई है गुरुग्राम में। गुरुग्राम के सुभाष चौक पर एक कैश कलेक्शन वैन से एक करोड़ रुपए लूट लिए गए हैं। कैश कलेक्शन वैन क्या होती है वो मैं आपको बताता हूं। कैश कलेक्शन वैन कई कंपनी, बड़ी कंपनी और शोरूम से पैसे इकट्ठे करके बैंक में जमा करवाती है, यानी इसके पास काफी कैश होता है और बदमाशों ने इसका फायदा उठाया। पहले तो कैश कर्मचारी, जो कैश वैन के कर्मचारी थे, उनकी आंखों में लाल मिर्च पाउडर डाला, उसके बाद गन पॉइंट पर एक करोड़ रुपए लेकर वहां से फरार हो गए। दोस्तों, ये वारदात 18 तारीख यानी कल सोमवार को दिन दहाड़े हुई है। दोपहर के तकरीबन 12 बजे के आसपास गुरुग्राम के सुभाष चौक, ऐसी जगह जहां काफी भीड़ होती है, गाड़ियां चलती रहती है, वहां पर इस वारदात को अंजाम दिया गया। रोहतक के सेक्टर एक में जो वारदात हुई थी वो भी दोपहर में ही हुई थी, 12-1 बजे के आसपास वो पैसे लूटे गए थे। उन बातों को 10 दिन भी नहीं हुए, दूसरी वारदात सामने आ गई है। ये हरियाणा पुलिस पर काफी बड़ा सवाल उठा रही है। साथ ही सिर्फ ये दो वारदात नहीं है, छोटी-मोटी वारदातें और भी ऐसे ही पैसे लूटने की सामने आ रही है। हिसार में एक बैंक से 16 लाख रुपए गन पॉइंट पर लूटे गए, जहां दो बदमाशों ने पहले तो बैंक के कर्मचारियों को बंदी बनाया, उसके बाद वहां से 16 लाख रुपए कैश लेकर फरार हो गए। साथ ही सोनीपत के गन्नौर में भी एक बैंक से ऐसे ही कुछ लाख रुपए लूटे गए हैं, वो भी गन पॉइंट पर। दोस्तों, हरियाणा में क्राइम की जो वारदातें हैं वो बढ़ती जा रही हैं, खासकर डकैती की। बैंक लूटे जा रहे हैं, लोगों से पैसे छीने जा रहे हैं, वो भी गन पॉइंट पर, यानी बंदूकें भी हरियाणा में आ रही हैं। हरियाणा पुलिस की कार्रवाई पर बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि पहले तो मौजूद नहीं होती, दिन दहाड़े इस तरीके की डकैतियां हो रही हैं और पुलिस वहां पर नहीं होती, वो भी ऐसी जगह पर। जो एग्जाम्पल मैंने आपको दिए हैं, जिन वारदातों के बारे में बताया है, वो सारी ऐसी जगह पर हुई हैं जो काफ़ी भीड़ भाड़ के इलाके हैं। दूसरी बात यह है कि बदमाशों के जो हौसले हैं वो कितने बुलंद होते जा रहे हैं कि उन्हें पुलिस का, प्रशासन का कोई डर नहीं है। ये हरियाणा पुलिस पर बड़े सवाल खड़े कर रहे हैं। डीजीपी पीके अग्रवाल को इस पर संज्ञान जरूर लेना चाहिए कि इस तरीके की वारदातें बढ़ती जा रही हैं, पुलिस ना तो इन्हें रोक पा रही है और ना इन केसों को सुलझा पा रही है। अगर आप पीछे जो सेक्टर एक में पौने तीन करोड़ की लूट हुई थी उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आप इस लिंक पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। उसकी क्या अपडेट है वो सारी अपडेट मैंने अलग-अलग वीडियो में बनाई है। ऐसी ही और वीडियो मैं आपके सामने लाता रहूंगा और आपको हरियाणा में हो रही हलचल से अपडेट कराता रहूंगा। मेरा नाम है sunny n kaushik, आप देख रहे थे हरिभूमि टीवी।